अम्बिकापुर-रेणुकूट रेल जुड़ाव चेतना पदयात्रा का आज रेणुकूट रेलवे स्टेशन से शुरुआत हुआ। रेलवे बोर्ड में सदस्य एवं आकांक्षी जिला सोनभद्र के प्रभारी मंत्री के प्रतिनिधि श्रीकृष्ण गौतम ने यात्रा का शुभारंभ करते हुए sarguja से जुड़े रेल संघर्ष समिति के 80 से अधिक पदयात्रियों एवं स्थानीय जनप्रतिनिधियों आमजनों को संबोधित करते हुए कहा कि यह रेल लाइन बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसके लिए बजट आवंटन हेतु स्थानीय तीनों सांसदों का साथ लेकर केंद्रीय मंत्री एवं प्रधानमंत्री तक इस बात को पहुंचाएंगे एवं हमारा पूरा प्रयास रहेगा कि इस रेल लाइन को इस बजट में मंजूरी मिले। पदयात्रा कार्यक्रम को रेणुकूट रेलवे स्टेशन पर संबोधित करते हुए राष्ट्रीय रेल परामर्शदात्री काउंसिल एनआरयूसीसी रेल मंत्रालय के सदस्य श्रीकृष्ण गौतम ने कहा कि अम्बिकापुर-रेणुकूट रेल लाइन के फाइनल सर्वे का कार्य लगभग पूर्ण हो चुका है। इस लाइन की वास्तविक लागत निकल आई है। अब नीति आयोग एवं वित्त मंत्रालय में संपर्क कर बजट में जुड़वाने के लिए और इस सत्र में मामले को उठाकर इस रेल लाइन को जल्द पूरा कराने के लिए स्थानीय सांसदों का सहयोग लेंगे। इस अभियान में राज्यसभा सांसद राम सकल, मध्य प्रदेश से राज्यसभा सांसद अजय प्रताप एवं लोकसभा के पकौड़ी लाल कोल का भी सहयोग एवं समर्थन प्राप्त है। इन सबके सहयोग से इस रेल लाइन को जल्द से जल्द बजट मिल जाए, इस अभियान में पूरी ताकत से लगेंगे। आगामी दिनों में रेलवे की जो भी मीटिंग होगी, मैं पूरी ताकत से इस मांग को उसमें रखूंगा। सोनभद्र के प्रभारी मंत्री एवं केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री के सोनभद्र जिले में प्रतिनिधि बतौर उन्होंने कहा कि केंद्रीय मंत्री के माध्यम से प्रधानमंत्री तक बात पहुंचाने की भी पहल की जाएगी। मुझे इस अभियान के बाद पूरा विश्वास है कि आगामी दिनों में इस रेल लाइन को मंजूरी दिलाने में सफलता मिलेगी। उन्होंने ambikapur के पदयात्रियों को साधुवाद देते हुए कहा कि तपती धूप में पदयात्रा कर रहे लोगों के प्रशंसा के लिए कोई शब्द नहीं है और सोनभद्र जिले के लोग भी उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर तैयार हैं।
मेरा इस संबंध में कहना है कि अभी हमारा सर्वे कार्य लगभग पूरा हो गया है और इसकी डीपीआर अभी रेलवे बोर्ड में जाएगी, रेल मंत्रालय में। तो हमारा प्रयास है सबसे पहले डीपीआर को मंजूर कराना। डीपीआर मंजूर होने के बाद में फिर फाइनल लोकेशन सर्वे का आदेश लग, निकलवाना। फाइनल लोकेशन सर्वे में क्या होता है, एग्जैक्ट कॉस्ट निकल आती है। फिर उसके बाद ये नीति आयोग है, वित्त मंत्रालय है, हर जगह इसका हम लोग प्रयास करके जल्दी से जल्दी कराएंगे। और अभी जो सत्र चल रहा है उसमें हम अपने जो यहाँ के सांसद हैं राज्यसभा राम सकल जी और या लोकसभा सांसद पकौड़ी लाल कोल जी और आपके मध्य प्रदेश से सांसद राज्यसभा अजय प्रताप जी, जिनका प्रयास पर हमको सहयोग लेंगे, और हमारे वरिष्ठ नेता राम नरेश पासवान जी, सबके सहयोग से हम लोग इसको जल्दी से जल्दी बजट मिल जाए इसके प्रयास में लगेंगे। और मैं इसको रेलवे की जो भी मीटिंग है मैं उसमें भी अभी इसको रखता हूँ मैं, और मैं केंद्रीय मंत्री माननीय हरदीप सिंह पुरी साहब का प्रतिनिधि हूँ, उनके द्वारा भी इस प्रकरण को मैं प्रधानमंत्री तक पहुँच पाऊँगा और हमारा पूरा प्रयास है, ईश्वर की कृपा से हमको सफलता मिल जाएगी। और मैं ambikapur के लोगों का बहुत साधुवाद देता हूँ, प्रशंसा के लिए मेरे पास शब्द नहीं है, जो इतनी भीषण गर्मी में क्षेत्र के विकास के लिए पदयात्रा के लिए आगे आए हैं और इसको देख के हमारे रेणुकूट के लोगों में भी उत्साह है। हमारे म्योरपुर से सोना बच्चा भाई साहब आए हैं, ये हैं, सभी लोग हैं, तो हम चाहते हैं और यहाँ भी उत्साह बढ़े तो बहुत अच्छा इसका वो रहेगा और हम लोगों को सफलता शत प्रतिशत मिलेगी, हमको पूरी उम्मीद है।
उत्तर प्रदेश सरकार में अनुसूचित जाति एवं जनजाति आयोग के उपाध्यक्ष राम नरेश पासवान ने कहा कि इस पदयात्रा के माध्यम से जो संदेश दिया जा रहा है, उसके माध्यम से हम सब एकजुट हो इस रेल लाइन हेतु न सिर्फ मांग बल्कि प्रयास करेंगे कि सांसद के सहयोग से यह पूरा हो। सोनभद्र एवं sarguja क्षेत्र का भाग्योदय करने वाली लाइफलाइन होगी, इसमें हम सबका पूरा समर्थन है।
एक तो आज जो यात्रा निकल रहा है रेणुकूट से, हमारे जो sarguja के सारे साथी आए हैं, जो यहाँ से पैदल यात्रा करके ambikapur पहुँचेंगे, मैं उनकी स्वागत करता हूँ। और भारत सरकार को मैं बधाई देना चाहता हूँ कि जो इस योजना उनके दिमाग में है और हमारे गौतम जी, यहाँ के सांसद राम सकल जी बराबर प्रयास कर रहे हैं कि ये जल्दी इसका बजट मिल जाए और रेणुकूट से लेकर ambikapur तक रेल लाइन का जो है शुभारंभ हो सके और जल्दी काम शुरू हो सके, इसकी मैं बधाई देता हूँ।
रेणुकूट नगर पंचायत की अध्यक्ष ममता सिंह ने कहा कि स्थानीय जनप्रतिनिधियों का साथ एवं सहयोग लेकर इस रेल लाइन की मांग को जल्द से जल्द पूरा कराने हर संभव प्रयास करेंगे। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए रेल संघर्ष समिति के सदस्य एवं बार काउंसिल अध्यक्ष हेमंत तिवारी ने कहा कि यह रेल लाइन बहुत जरूरी है, इससे जुड़ने से उत्तरी sarguja देश के हर मुख्य रेल लाइन से जुड़ जाएगा। इसमें sarguja के साथ साथ सोनभद्र जिले के लोग का भी समर्थन मिल रहा है और आप सब भी इसके लिए पूरा प्रयास कीजिए। रेल संघर्ष समिति के मनीष सिंह ने कहा कि यह रेल लाइन की मांग काफी समय से है, यह एक पुरानी मांग है। यदि इसे जल्दी मंजूरी मिल गई तो इस यात्रा की सार्थकता होगी। आप सभी का सहयोग चाहिए। आप सब भी अपने स्तर पर लगातार मांग को उठाते रहिए। मुकेश तिवारी ने कहा कि यह पूरी यात्रा चार दिनों तक चलेगी, जिसमें तीन स्टेशन उत्तर प्रदेश में पड़ेंगे और आठ छत्तीसगढ़ में। हर स्टेशन पर जन सहयोग से सभा का आयोजन, हस्ताक्षर अभियान एवं पौधारोपण कार्यक्रम है। रेणुकूट में आप सभी का यह सहयोग रेल संघर्ष समिति sarguja हमेशा याद रखेगा। इस दौरान बार काउंसिल के सचिव विजय तिवारी, राज वर्मा, प्रकाश साहू, विद्यानंद मिश्रा, विवेक दुबे, संतोष बिहाड़े गोल्डी, विकास अग्रवाल ने भी अपनी अपनी बात रखी। कार्यक्रम का शुभारंभ रेल बोर्ड के सदस्य श्री कृष्ण गौतम ने नारियल तोड़कर एवं सभी पदयात्रियों को माला पहनाकर एवं वृंदावन से लाया गया गमछा पहनाकर किया। यात्रा के प्रथम दिन मयूरपुर आश्रम मोड़, किरीविल, असनहर, करीडांड में सभा, हस्ताक्षर अभियान, शपथ पत्र, पौधारोपण कार्यक्रम संपन्न हुई।
चार दिनों की यात्रा है जो बबनी मोड़ वाड्रफ नगर प्रतापपुर रात्रि विश्राम करते हुए चौथे दिन जो है ambikapur में चार सितंबर को इसका समापन होगा।
हेलो। आधा लीटर है ना? अच्छा।
चार दिनों की जो यात्रा है, ये हमारा जो sarguja और सोनभद्र का दक्षिणांचल है, थोड़ा पिछड़ा क्षेत्र है, रेलवे के मार्ग के विकास होने से निश्चित रूप से इस क्षेत्र का काफ़ी विकास होगा।
आधा लीटर कितना बारह का कि चौबीस का है?
और इस आंदोलन में हमारे ambikapur के सभी वर्ग के लोग, सामाजिक संगठन, बुद्धिजीवी, विभिन्न जनप्रतिनिधि, व्यापारिक संगठन, सबका सहयोग मिल रहा है।
तो कार्यक्रम में हूँ, हम इधर कॉल बैक करता हूँ।
सबकी इच्छा है कि ambikapur जो है बेहतर रेल नेटवर्क से जुड़े। लगभग ये राष्ट्रीय रेल नेटवर्क जैसी स्थिति है, रेणुकूट की मेन लाइन है, तो हम लोग वहाँ से जुड़ जाएंगे तो बनारस, दिल्ली, बाकी जगह के लिए सीधी रेल सेवा उपलब्ध हो पाएगी। और अभी जो ambikapur को दिल्ली जाने में जो समय लगता है, उसे काफ़ी कम समय में, कम दूरी में, और ये सबसे ज़्यादा व्यवहारिक मार्ग है जिससे sarguja और सोनभद्र के दक्षिण क्षेत्र का काफ़ी विकास होगा।